Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको अपनी आज की ट्रेडिंग का जो एनालिसिस है वो दिखाता हूं कि किस तरीके से हमने क्या-क्या चीज़ें कॉल और पुट बाय की हैं। तो आपकी स्क्रीन पर दो चीज़ें यहां पर दिख रही होंगी। एक है निफ्टी अठारह दो सौ की पीई जो हमने मॉर्निंग में बाय की थी और इसका जो बाइंग प्राइस था सोलह पॉइंट चार था और इसको हमारा जो एसएल हिट हो गया था, हमने ट्रेल कर दिया था, तो ये पंद्रह पॉइंट पच्चीस पर एसएल निकल गया था। तो यहाँ पर हमें सत्तावन रुपये का लॉस हुआ था। इसके बाद हमने जो दूसरी कॉल बाय की थी, अठारह तीन सौ की कॉल बाय की थी और ये हमने 74.35 पर बाय की, 76.5 पर इसको सेल किया था। तो यहाँ पर हमें दो सौ पंद्रह रुपये का प्रॉफिट हुआ था और वहाँ पर हमें माइनस के सत्तावन रुपये यानी कि सत्तावन रुपये का लॉस हुआ था। तो यहाँ पर अगर टोटल देखा जाए एवरेज तो हमें आज की डेट में वन फिफ्टी सेवन रुपये फिफ्टी पैसे का प्रॉफिट है एट the end. तो देखिए मार्केट में काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ है, लेकिन हमने बाद में जो है इसमें इतना ट्रेड नहीं किया। हालांकि आज हमने यहाँ पर तीन कॉल और पुट बाय की थी, तो आप चाहें तो देख सकते हैं यहाँ पर ये कंप्लीट ऑर्डर है। तो यहाँ पर बाइंग सेलिंग आप चेक कर सकते हैं। तो टोटल 157 का प्रॉफिट है। अब यहाँ पर बात आएगी कि ये प्रॉफिट तो बहुत कम है, इतने में क्या होगा। तो यहाँ पर ये ये चीज़ मैटर नहीं करती कि प्रॉफिट कितना कम है, चीज़ें मैटर करती हैं कि कितना प्रॉफिट, कितने परसेंटेज प्रॉफिट हमने बनाया। तो ये हम आज कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आज हम ये देखेंगे कि कितना मार्जिन हमने यूज़ किया। तो ये लास्ट का ही ले लेते हैं हम, वीडियो थोड़ा इजी करने के लिए। तो 74.35 पर हमने 50 क्वांटिटी बाय की और 76.5 पर सेल की, तो यानी कि 74.35 पर 50 क्वांटिटी, ये कितना होता है कैलकुलेट करके देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर किया है कैलकुलेटर ओपन और कैलकुलेटर में चेक करते हैं 74.35 पर 50 क्वांटिटी, 74.35 पर हमने 50 क्वांटिटी जो है यहाँ पर बाय की थी। तो यहाँ पर हमारा मार्जिन यूज़ हुआ है 3717 रुपीज़। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको परसेंटेज कैलकुलेटर दिखाता हूँ, परसेंटेज कैलकुलेटर, और इसमें हम चेक करेंगे कि हमने कितना परसेंटेज आज अर्न किया आपने इनिशियल कैपिटल पर। तो ये है 3717.5 और हमारा है एक सौ सत्तावन, ये जो हमारा प्रॉफिट है ये देखिए ये है दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह है हमारा two one five three seven one seven point five. तो हमने इतने पर दो सौ पंद्रह रुपये अर्न किए हैं तीन हज़ार सात सौ सत्तर रुपये पर, और इसको कैलकुलेट करते हैं कि ये कितना परसेंटेज बैठता है। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा 5.7% बैठता है, और अगर हम 5.7% भी हटाएं और केवल अपना जो प्रॉफिट है, हम अपना प्रॉफिट 157 निकालते हैं यहाँ पर 157, तो ये कितना परसेंटेज बैठा है वो हम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं। तो ये बैठता है चार परसेंट। तो आप यहाँ पर देखिए हमें एक दिन में कैपिटल पर चार परसेंट का इंटरेस्ट मिला है, यानी कि एक दिन में चार परसेंट। अगर अगर हम बैंक के जो डिपॉजिट हैं उनके रिटर्न की बात करें तो वो हमें साल का सात परसेंट मिलता है, यानी कि साल का सात परसेंट या फिर दिन का चार परसेंट। तो दिन का चार परसेंट भी काफ़ी बेहतर है। तो ये है मेन कैलकुलेशन, यानी कि हमें ये नहीं देखना कि हमें प्रॉफिट कितना हुआ, हमें ये देखना है कि हमें अपने मार्जिन पर हम कितना प्रॉफिट बना पा रहे हैं। अब अगर हम इस इस कैपिटल को अगर हम बड़ा कर दें तो आप यहाँ पर देखिए हम कैपिटल को बड़ा कर देते हैं तो हम देखते हैं यहाँ पर चार परसेंट, क्योंकि जो बड़े ट्रेडर हैं वो किस तरीके से लेते हैं। अब यहाँ पर हम इसको सबसे पहले एक लाख रुपए करते हैं और उसके बाद जो है कैलकुलेट करते हैं कि अगर हम एक लाख रुपए से ट्रेड करते तो कितना अर्न यहाँ पर करते। तो देखिए अगर हम एक लाख रुपए से ट्रेड करते तो हम यहाँ पर चार हज़ार रुपये अर्न करते। अगर हम यहाँ पर दस लाख रुपए से ट्रेड करते तो यहाँ पर हमारा प्रॉफिट बनता सीधा चालीस हज़ार रुपये, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो ये ये चीज़ें मैटर करती हैं। एक दिन में आप टेन लाख से फोर्टी थाउजेंड बना रहे हैं तो ये भी काफ़ी अच्छी प्रॉफिटेबल है। मैं यहाँ पर अपनी ही ट्रेडिंग का खुद एनालिसिस कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पर कुछ नई चीज़ें कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर एक निष्कर्ष निकाल रहा हूँ कि कितना यहाँ पर कितने परसेंटेज हम डेली बेसिस पर अर्न कर रहे हैं। तो इसी तरीके की हम डेली वीडियो लाएंगे जहाँ पर एनालिसिस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।